कोई गिरने में राजी तो कोई गिराने में राजी, मगर जो गिरकर संभल जाए वही जीतता है बाजी। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय शर्मा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Guruji helpdesk पर। दोस्तों, haryana gk में आज हम पढ़ेंगे जिला रोहतक के बारे में। जिला रोहतक से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सभी आपको इस लेक्चर के दौरान कवर करवाए जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। अगर किसी साथी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो शुरू करते हैं हम आज का वीडियो जिला रोहतक से संबंधित। सबसे पहले हम बात करेंगे स्थापना की। तो दोस्तों, रोहतक ज़िले की स्थापना जो है वो हरियाणा की स्थापना के समय यानी कि हरियाणा के गठन के समय एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी। इस समय हरियाणा के गठन के समय कितने ज़िले थे हरियाणा में? सात ज़िले थे। आपको ट्रिक बताई थी घर जेके में, G H A R J K M, ठीक है फ्रेंड्स। जी से गुरुग्राम, एच से हिसार, ए से अम्बाला, आर से रोहतक, जे से जींद, के से करनाल और एम से महेंद्रगढ़। ऐसी मान्यता है कि रोहतासगढ़ या रोहतास का दुर्ग यानी कि रोहतास का किला जिसे बोलते थे, रोहतासगढ़ कहलाने वाले रोहतक की स्थापना जो है वो रोहतास नामक एक राजा द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? रोहतास नामक एक राजा द्वारा की गई थी इसकी स्थापना। चलिए, स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी। मुख्यालय इसका कहाँ पर है? रोहतक जिले का मुख्यालय है रोहतक में। नेक्स्ट है कुल जनसंख्या की अगर हम बात करें, अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011, 2011 की जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या की अगर हम बात करें रोहतक जिले की तो वो है दस लाख अठावन हज़ार छः सौ तिरासी। कितनी है? दस लाख अठावन हज़ार छः सौ तिरासी। पुरुष जनसंख्या की, मेल जनसंख्या कितनी है यहाँ की? पाँच लाख छियासठ हज़ार सात सौ आठ जो है वो पुरुष जनसंख्या है 2011 की जनगणना के अनुसार, और चार लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ पिचहत्तर जो है वो महिलाओं की जनसंख्या है 2011 के अकॉर्डिंग। चलिए नेक्स्ट हम पढ़ेंगे क्षेत्रफल के बारे में, हम जानेंगे रोहतक के। क्षेत्रफल है रोहतक का 1745 वर्ग किलोमीटर। कितना है? 1745 वर्ग किलोमीटर यहाँ का क्षेत्रफल है। जनसंख्या घनत्व कितना है रोहतक का? जनसंख्या घनत्व है पाँच सौ उनतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। पाँच सौ उनतालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व है रोहतक जिले का। चलिए नेक्स्ट है साक्षरता दर की अगर हम बात करें, लिटरेसी रेट की, लिटरेसी रेट यहाँ का कितना है? 80.4 परसेंट, अस्सी पॉइंट चार प्रतिशत यहाँ का साक्षरता दर है 2011 की जनगणना के अनुसार। पुरुष साक्षरता दर की अगर हम बात करें, मेल लिटरेसी रेट कितनी है यहाँ की, तो 88.4 परसेंट जो है मेल लिटरेसी रेट है, पुरुष साक्षरता दर है यहाँ की अठासी पॉइंट चार प्रतिशत।
महिला साक्षरता दर की अगर हम बात करें तो महिला साक्षरता दर कितनी है? 71.2%, इकहत्तर पॉइंट दो प्रतिशत महिला साक्षरता दर है यहाँ की 2011 की जनगणना के अनुसार। अब हम बात करेंगे तहसील की। तहसील कितनी है रोहतक जिले में वर्तमान में? वर्तमान में तहसील की अगर हम बात करें, वर्तमान में तहसील है रोहतक जिले में चार। कौन कौन सी है? रोहतक, सांपला, कलानौर और महम। ये चार तहसीलें हैं रोहतक जिले में वर्तमान में, रोहतक, सांपला, कलानौर और महम। चलिए नेक्स्ट है, अब, अब हम बात करेंगे उप तहसील की। तो रोहतक जिले में उप तहसील कितनी है? एक है। कौन सी है? लाखन माजरा। तहसील कितनी है? चार, उप तहसील एक। खंड की अगर हम बात करें, ब्लॉक कितने हैं यहाँ रोहतक के अंदर? ब्लॉक है पाँच। कौन कौन से हैं? रोहतक, कलानौर, लाखन माजरा, महम तथा सांपला। यहाँ के पाँच ब्लॉक है, चार तहसील है, एक उप तहसील है। अब हम बात करेंगे उपमंडल की। उपमंडल कितने हैं रोहतक जिले में? उपमंडल है तीन। कौन कौन से हैं? रोहतक, सांपला और महम। रोहतक जिले के तीन उपमंडल है। महत्वपूर्ण बिंदु देख लेते हैं रोहतक जिले से संबंधित। सबसे पहले बात आती है यहाँ की सोरी क्लॉथ मार्केट जो है वो उत्तर भारत की सबसे बड़ी कपड़े की मार्केट मानी जाती है। काफ़ी बार हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है सोरी क्लॉथ मार्केट कहाँ स्थित है। तो सोरी क्लॉथ मार्केट जो है वो आपके रोहतक जिले के अंदर स्थित है और यह उत्तर भारत की सबसे बड़ी कपड़े की मार्केट मानी जाती है दोस्तों। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, यहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, इंडो ग्रीक शासकों के सिक्के रोहतक के खोखरा कोट से प्राप्त हुए हैं। काफ़ी बार पूछा जा चुका है एग्जाम के अंदर, इंडो ग्रीक सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं हरियाणा में? तो इंडो ग्रीक सिक्के हरियाणा में रोहतक जिले के खोखरा कोट नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, रोहतक से कुषाण काल की मूर्तियां भी मिली हैं। नेक्स्ट है, चरखी दादरी जिले की स्थापना से पूर्व रोहतक एकमात्र जिला था जिसकी सीमाएं किसी भी राज्य से नहीं लगती थी। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पहले क्वेश्चन ये एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है। जब चरखी दादरी जिले की स्थापना नहीं हुई थी उससे पहले जितने भी एग्जाम हुए थे उनके अंदर पूछा जा चुका है, ऐसा कौन सा जिला है हरियाणा का जिसकी सीमाएं किसी भी राज्य से नहीं लगती, तो वो आपका रोहतक जिला था। लेकिन चरखी दादरी जिला बनने के बाद, हरियाणा का बाईसवां जिला बनने के बाद ये हरियाणा के अंदर दो जिले हो चुके हैं जिनकी सीमाएं किसी भी राज्य से नहीं लगती।
चलिए नेक्स्ट है, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सबसे अधिक सैनिक हरियाणा के रोहतक से शामिल हुए थे। ये आपको मैंने चौधरी छोटू राम जी की जो स्पेशल वीडियो प्रोवाइड करवाई थी उस दौरान बताया था कि प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सबसे अधिक सैनिक हरियाणा के रोहतक से शामिल हुए थे और वो चौधरी छोटू राम जी के कहने पर शामिल हुए थे। छोटू राम जी का बहुत बड़ा योगदान रहा है हरियाणा के अंदर, स्वतंत्रता के दौरान बहुत बड़ा योगदान रहा है, किसानों के मसीहा कहे जाते हैं। हरियाणा की राजनीतिक राजधानी कहा जाता है रोहतक को, हरियाणा की राजनीतिक राजधानी है रोहतक। हरियाणा का पहला अखबार हरिभूमि, हरियाणा का पहला अखबार आपसे पूछ लिया जाए हरियाणा का पहला अखबार कौन सा है, तो वो है हरिभूमि, जो कब प्रकाशित हुआ था? फर्स्ट टाइम 1996 में, यानी कि उन्नीस सौ छियानवे से प्रकाशित हो रहा है ये। उन्नीस सौ छियानवे में यह अखबार हरिभूमि रोहतक से प्रकाशित हुआ था। चलिए नेक्स्ट है, हम देखेंगे प्रमुख मेले रोहतक जिले के। प्रमुख मेले कौन कौन से हैं? शिव जी का मेला, नेक्स्ट है बाबा मस्तनाथ का मेला, बाबा बुड्ढा मेला और बाबा जमुनादास का मेला यहाँ के फेमस मेले हैं। नेक्स्ट है प्रसिद्ध स्थलों के बारे में हम जान लेते हैं एक बार। प्रसिद्ध स्थल कौन कौन से हैं जिले रोहतक के अंदर। फर्स्ट हम बात करेंगे महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी की, काफ़ी ज़्यादा फेमस है MDU, Maharshi Dayanand university Rohtak की। इस यूनिवर्सिटी की स्थापना 1976 में हुई थी। और ज़्यादा डिटेल में मैंने आपको हरियाणा के विश्वविद्यालय की जो वीडियो प्रोवाइड करवाई थी उस दौरान बताया था, तो आप देख सकते हो वो वीडियो, लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर देख सकते हो। नेक्स्ट है भारतीय प्रबंधन संस्थान। भारतीय प्रबंधन संस्थान कहाँ पर है? रोहतक के अंदर स्थित है। इसकी स्थापना 2009 में की गई थी। कब की गई थी? 2009 में। इसमें प्रथम शैक्षणिक सत्र की शुरुआत 2010 में की गई थी। याद रखिएगा दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। भारतीय प्रबंधन संस्थान यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट यानी कि आईआईएम की स्थापना 2009 में की गई थी और इसका प्रथम शैक्षणिक सत्र जो है यानी कि पहले शैक्षणिक सत्र की शुरुआत कब की गई थी? 2010 में इसमें पहले शैक्षणिक सत्र की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट है आकाशवाणी केंद्र। आकाशवाणी केंद्र की अगर हम बात करें रोहतक के आकाशवाणी केंद्र की, तो इसकी स्थापना 8 मई उन्नीस सौ छिहत्तर को की गई थी और ये हरियाणा का प्रथम आकाशवाणी केंद्र है, हरियाणा का पहला आकाशवाणी केंद्र है जो रोहतक के अंदर स्थित है। इसकी स्थापना 8 मई उन्नीस सौ छिहत्तर को की गई थी। नेक्स्ट है पंडित भगवत दयाल शर्मा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय। पंडित भगवत दयाल शर्मा स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय की अगर हम बात करें तो इस विश्वविद्यालय की स्थापना 2008 में की गई थी। कब की गई थी? 2008 में। इससे पहले ये एक मेडिकल कॉलेज हुआ करता था दोस्तों।
नेक्स्ट है राज्य स्तरीय युद्ध स्मारक। राज्य स्तरीय राज्य स्तरीय युद्ध स्मारक यहाँ पर स्थित है रोहतक के अंदर। कहाँ पर है? एमडीयू यानी कि महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के प्रांगण में स्थित है। यह 2004 में बनवाया गया था। कब बनवाया गया था? राज्य स्तरीय युद्ध स्मारक जो एमडीयू के प्रांगण में स्थित है 2004 में बनवाया गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे जिला स्तरीय युद्ध स्मारक की। जिला स्तरीय युद्ध स्मारक रोहतक के मानसरोवर पार्क में स्थित है। इस जिले के इस पर जिले के शहीदों के नाम संगमरमर पर खुदाई करके अंकित किए गए हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे अस्तल बोहर मठ। अस्तल बोहर मठ जो है यहाँ के निवासी नाथ संप्रदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं। काफ़ी बार पूछा जा चुका है अस्तल बोहर मठ के जो निवासी है वो किस संप्रदाय से बिलोंग करते हैं या प्रतिनिधित्व करते हैं, तो वो नाथ संप्रदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है इस मठ में गढ़ी हुई पत्थर की मूर्तियां, धर्म ग्रंथ, पुस्तकें और धार्मिक महत्व की कई वस्तुएं रखी गई हैं। नाथ पंथ वाले विशेष तौर पर कानफाड़ा योगी जिन्हें बोला जाता है, सीधे कान वाले के बीच यह मठ सबसे ज़्यादा पवित्र और पूजनीय माना जाता है। गुरु गोरखनाथ के शिष्य चौरंगीनाथ को इसका वास्तविक संस्थापक माना जाता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गुरु गोरखनाथ के शिष्य चौरंगीनाथ को, किसको? चौरंगीनाथ को इसका वास्तविक संस्थापक माना जाता है। एक बार क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के ग्रुप डी के एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। और ग्यारह सौ इक्यानवे में बाबा मस्तनाथ ने इस मठ का जीर्णोद्धार करवाया था। कब करवाया गया था? ग्यारह सौ इक्यानवे में इस मठ का जीर्णोद्धार करवाया गया था। किसके द्वारा? बाबा मस्तनाथ के द्वारा। और बाबा मस्तनाथ के नाम पर यहाँ पर एक विश्वविद्यालय भी स्थित है रोहतक के अंदर, बाबा मस्तनाथ यूनिवर्सिटी। चलिए नेक्स्ट है लाल मस्जिद। इस मस इस यह रोहतक की प्रसिद्ध मस्जिद है। इसे 1939 या कि यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस में रोहतक के हाजी अली नामक एक व्यापारी ने बनवाया था। किसने बनवाया था? हाजी अली ने। हाजी अली नाम का एक व्यापारी होता था रोहतक के अंदर, उसने यह मस्जिद का निर्माण करवाया था। इसका प्रवेश द्वार लाल पत्थरों से बनवाया गया है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं दीनी मस्जिद की। दीनी मस्जिद रोहतक की काफ़ी फेमस मस्जिद है। काफ़ी बार एग्जाम के अंदर भी पूछी जा चुकी है दीनी मस्जिद कहाँ स्थित है, तो वो आपकी रोहतक में स्थित है। इस मस्जिद का निर्माण औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था, इसलिए ये मस्जिद काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछी जा चुकी है। किसके द्वारा करवाया गया था इसका निर्माण? औरंगजेब के द्वारा। यह रोहतक की ऐतिहासिक प्राचीन मस्जिद है।
इस मस्जिद में प्राचीन महावीर मंदिर भी स्थित है। चलिए नेक्स्ट है शीशे वाली मस्जिद। कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, शीशे वाली मस्जिद कहाँ स्थित है? तो शीशे वाली मस्जिद जो है वो रोहतक में स्थित एक विशाल मस्जिद है जिसका प्रवेश द्वार संगमरमर से बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट है काजी मस्जिद। काजी मस्जिद रोहतक शहर से 20 किलोमीटर दूर स्थित यह एक प्राचीन मस्जिद है। इसमें कुतुब मीनार की तरह गोल सीढ़ियाँ बनी हुई है। नेक्स्ट हम बात करेंगे महम की बावड़ी की। महम की बावड़ी यह जिला मुख्यालय से 35 किलोमीटर दूर महम में स्थित है। कहाँ स्थित है? महम में स्थित है। इसे स्वर्ग का झरना भी कहा जाता है। याद रखिएगा, स्वर्ग का झरना किसे कहा जाता है? तो महम की बावड़ी को स्वर्ग का झरना कहा जाता है। नेक्स्ट है, बावड़ी में लगे फारसी भाषा के एक अभिलेख के अनुसार इस स्वर्ग के झरने का निर्माण उस समय के मुगल राजा शाहजहां के सूबेदार सेदू कलाल ने करवाया था। किसने करवाया था? शाहजहां के सूबेदार सेदू कलाल ने। कब करवाया था? सोलह सौ अट्ठावन के एंड में करवाया था। सोलह सौ अट्ठावन के एंड में करवाया था, लेकिन काम जो है इसका पूरा हुआ था सोलह सौ उनसठ में, यानी कि सिक्सटीन फिफ्टी नाइन में इसका काम जो है वो पूरा करवाया गया था। चलिए नेक्स्ट है नौरंग पर्यटक स्थल। काफ़ी ज़्यादा फेमस है यहाँ का नौरंग पर्यटक स्थल। रोहतक के ऐतिहासिक नगर महम में महम चौबीसी चबूतरा स्थित है। महम चौबीसी चबूतरा स्थित है। कहाँ पर है? महम के अंदर, जहाँ पर चौबीस गांवों के किसी भी काम का फैसला किया जाता है। इसी चौबीसी चबूतरे के नज़दीक नौरंग नामक पर्यटक स्थल स्थित है। यह पर्यटक स्थल जो है नौरंग पर्यटक स्थल हरियाणा पर्यटन विभाग द्वारा बनवाया गया है। किसके द्वारा बनवाया गया है? हरियाणा पर्यटन विभाग द्वारा बनाया गया है। यह महम के अंदर स्थित है। महम के अंदर जो चौबीसी चबूतरा है उसके नज़दीक यह पर्यटक स्थल स्थित है। चलिए नेक्स्ट है तिलियार झील। रोहतक की काफ़ी ज़्यादा फेमस झील है तिलियार झील, पर्यटक स्थल है रोहतक का। यह रोहतक के अस्थल बोहर मठ के नज़दीक स्थित एक भव्य पर्यटक स्थल है। नेक्स्ट है गुरुद्वारा लाखन माजरा। जूनियर इंजीनियर के एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है 2017 के एग्जाम के अंदर गुरुद्वारा लाखन माजरा कहाँ स्थित है? तो गुरुद्वारा लाखन माजरा जो है वो रोहतक के अंदर स्थित है। रोहतक जिले का यह प्रसिद्ध गुरुद्वारा लाखन माजरा में स्थित है। स्थानीय लोगों के अनुसार गुरु तेग बहादुर जब शहीदी देने के लिए दिल्ली जा रहे थे तो एक रात के लिए यहाँ रुके थे। गुरु तेग बहादुर जी से संबंधित है यह गुरुद्वारा, गुरुद्वारा लाखन माजरा।
चलिए नेक्स्ट है Chaudhary Bansilal cricket stadium Lahli. Chaudhary Bansilal cricket stadium Rohtak जिले का एक फेमस क्रिकेट स्टेडियम है जो रोहतक के लाली में स्थित है। यह रोहतक में स्थित हरियाणा का एक प्रसिद्ध क्रिकेट स्टेडियम है। क्यों फेमस है? क्योंकि इस क्रिकेट स्टेडियम पर सचिन तेंदुलकर ने अपना अंतिम रणजी मैच खेला था। कब खेला था? 2013 में। इसलिए ये मैदान काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चौधरी बंसीलाल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है? रोहतक जिले के लाली गांव में स्थित है। नेक्स्ट है प्रसिद्ध व्यक्तियों के बारे में हम पढ़ लेते हैं जिनका संबंध रोहतक जिले से रहा है। सबसे पहले बात आती है सर छोटू राम की, चौधरी छोटू राम की। इनका वास्तविक नाम रिछपाल है। इनके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। इनके बारे में और ज़्यादा डिटेल में पढ़ने के लिए आपको एक स्पेशल वीडियो प्रोवाइड करवाया गया है, जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। प्रसिद्ध व्यक्ति की जो प्लेलिस्ट है उसके अंदर आपको सर छोटू राम का या चौधरी छोटू राम जिनको हम कहते हैं उनके एक स्पेशल वीडियो प्रोवाइड करवाई गई है, वो आप जाकर देख सकते हो। इनका जन्म 24 नवंबर 1888 को हुआ था। कब हुआ था? 24 नवंबर 1888 को। और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के हर एग्जाम के अंदर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है चौधरी छोटू राम जी से। इनके जन्म के बारे में पूछ लिया जाता है, जन्म कब हुआ था, इनका जन्म कहाँ हुआ था, इन्होंने वकालत की पढ़ाई कहाँ से शुरू की थी, इन सब बातों के बारे में पूछ लिया जाता है। तो इनका जन्म 24 नवंबर 1888 को रोहतक के गड्डी सांपला नामक गांव में हुआ था। कहाँ हुआ था? गड्डी सांपला नामक गांव में हुआ था, जिसका नाम बदलकर अब चौधरी छोटू राम नगर रख दिया गया है। छोटू राम नगर इसका नाम रख दिया गया है। इन्होंने आगरा विश्वविद्यालय से वकालत की पढ़ाई पूरी की थी। हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के क्लर्क के एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जा चुका है, चौधरी छोटू राम ने वकालत की शिक्षा कहाँ से हासिल की थी? तो इन्होंने आगरा विश्वविद्यालय से वकालत की पढ़ाई पूरी की थी। 1916 में जाट गजट नामक उर्दू साप्ताहिक अखबार निकाला था, साप्ताहिक पत्र निकाला था। 1916 में जाट गजट नामक उर्दू साप्ताहिक समाचार पत्र निकाला था। यह भी एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है, पीजीटी पॉलिटिकल साइंस के एग्जाम में पूछा जा चुका है और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के क्लर्क के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। जाट गजट जो समाचार पत्र है वो किस भाषा में निकाला गया था? तो उर्दू भाषा में निकाला गया था, चौधरी छोटू राम जी ने निकाला था। भाखड़ा डैम का जनक चौधरी छोटू राम को माना जाता है। भाखड़ा बांध का जनक चौधरी छोटू राम को दिया जाता है। भाखड़ा डैम, भाखड़ा डैम का श्रेय जो है वो चौधरी छोटू राम को जाता है।
नेक्स्ट है 1938 में किसानों के अनाज बिक्री हेतु इन्होंने मार्केटिंग बोर्ड का गठन किया था। मार्केटिंग बोर्ड के गठन का श्रेय जो है वो चौधरी छोटूराम को जाता है दोस्तों। और 9 जनवरी 1945 को चौधरी छोटूराम जी की लाहौर में डेथ हो गई थी, लाहौर में इनकी मृत्यु हो गई थी। चलिए नेक्स्ट हम पढ़ेंगे रणवीर सिंह हुड्डा के बारे में। रणवीर सिंह हुड्डा रोहतक की काफ़ी फेमस पर्सनैलिटी रह चुके हैं। इनका जन्म 26 नवंबर 1914 को हुआ था। कब हुआ था? 26 नवंबर 1914 को, 26 नवंबर 1914 को चौधरी मातूराम और मामकौर के घर रोहतक के सांगी गांव में इनका जन्म हुआ था। ये एक स्वतंत्रता सेनानी रह चुके हैं। 1937 में इन्होंने दिल्ली के रामजस कॉलेज से स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी। 1937 में इन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी दिल्ली के रामजस कॉलेज से। चौधरी रणवीर सिंह हुड्डा पहली बार सत्याग्रह आंदोलन में सक्रियता से भाग लेने के कारण 1941 में यानी कि 1941 में गिरफ्तार भी किए गए थे। तीन सालों तक विधानसभा के सदस्य भी नियुक्त रहे थे। हरियाणा प्रदेश कांग्रेस समिति के अध्यक्ष भी रह चुके हैं चौधरी रणवीर सिंह हुड्डा। और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के फादर साहब हैं ये। हिंदी हरियाणा नामक साप्ताहिक पत्र का भी इन्होंने संपादन किया है और हरियाणा विद्या प्रचारणी सभा रोहतक के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। एक फरवरी 2009 को चौरानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया था। इनका निधन कब हुआ? एक फरवरी 2009 को चौरानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया था। नेक्स्ट हम बात करेंगे इनके सुपुत्र भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जो हरियाणा के भूतपूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। लगातार दो सालों लगातार दो कार्यकाल के दौरान इन्होंने मुख्यमंत्री पद का कार्यभार संभाला था। फर्स्ट टाइम ये मुख्यमंत्री बने थे 2005 के अंदर, सेकंड टाइम बने थे 2009 के अंदर। चलिए, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री एवं पूर्व सांसद, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री एवं पूर्व पूर्व सांसद भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जन्म 15 सितंबर उन्नीस को हुआ था। कब हुआ था? 15 सितंबर उन्नीस को हुआ था। 15 सितंबर 1947 को इनका जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था? रोहतक जिले के सांगी गांव में इनका जन्म हुआ था। ये अब तक चार बार लोकसभा संसदीय क्षेत्र रोहतक से सांसद रह चुके हैं। लगातार दो बार यह हरियाणा के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, जैसा मैंने आपको पहले बताया था। हरियाणा के लगातार दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। पहली बार मार्च 2005 में यह हरियाणा के मुख्यमंत्री बने थे, सेकंड टाइम बने थे 2009 में। चलिए अब हम बात करेंगे चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के सुपुत्र दीपेंद्र सिंह हुड्डा की। दोस्तों दीपेंद्र हुड्डा, इनका जन्म चार फरवरी चार जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर को हुआ था। फोर चार जनवरी nineteen seventy nine nineteen seventy eight को हरियाणा के रोहतक जिले में भूपेंद्र हुड्डा का जन्म हुआ था। यह अब तक तीन बार लोकसभा सांसद रह चुके हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे mamta kharab की। दोस्तों mamta kharab भारतीय महिला हॉकी टीम की प्रसिद्ध खिलाड़ी है mamta kharab. भारतीय महिला हॉकी टीम की प्रसिद्ध खिलाड़ी है, भारतीय हॉकी टीम की पूर्व कैप्टन भी रह चुकी है mamta kharab. इनका जन्म 26 जनवरी 1982 को हुआ था। कब हुआ था? 26 जनवरी 1982 को रोहतक जिले में इनका जन्म हुआ था। इनके नेतृत्व में भारतीय महिला हॉकी टीम ने वर्ष 2006 में मेलबर्न में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम में रजत पदक प्राप्त किया था। 2006 में जो मेलबर्न के अंदर कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उनके अंदर जब ये कैप्टन थी भारतीय महिला हॉकी टीम की, तब भारतीय हॉकी टीम ने रजत पदक प्राप्त किया था। नेक्स्ट हम बात करें 2002 की मैनचेस्टर कॉमनवेल्थ की, तो उसमें हॉकी स्वर्ण पदक जीतने के बाद इन्हें गोल्डन गर्ल के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, इन्हें भीम अवार्ड तथा अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्वामी इंद्रवेश की। स्वामी इंद्रवेश का जन्म भी रोहतक जिले में हुआ है। सामाजिक कुरीतियों के विरुद्ध लोगों को जागरूक करने में स्वामी इंद्रवेश का उल्लेखनीय योगदान रहा है। स्वामी इंद्रवेश का जन्म 13 मार्च 1937 को रोहतक जिले के गांव सुडाना में हुआ था। कहाँ हुआ था? रोहतक जिले के गांव सुडाना में हुआ था 13 मार्च 1937 को। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं दयाचंद मायना के बारे में पढ़ते हैं। दयाचंद मायना कौन थे? तो दोस्तों दयाचंद मायना हरियाणवी भाषा के प्रसिद्ध कवि थे। हरियाणवी भाषा के प्रसिद्ध कवि थे दयाचंद मायना। इनका जन्म 10 मार्च 1915 को रोहतक जिले के मायना गांव में हुआ था। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे साक्षी मलिक के बारे में। काफ़ी बार पूछा जा चुका है साक्षी मलिक के बारे में। हरियाणा के प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स के अंदर आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। हरियाणा जो सॉरी साक्षी मलिक के बारे में क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। साक्षी मलिक से जितने भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं उनके बारे में आपको बताना चाहूँगा। एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है, साक्षी मलिक का जन्म कब हुआ था? तो साक्षी मलिक का जन्म 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को, थर्ड सितंबर 1992 को हुआ था। और इसका जन्म कहाँ हुआ था ये भी पूछा जा चुका है दो बार। कहाँ हुआ था? रोहतक के मोखरा गांव में हुआ था इनका जन्म। रोहतक जिले के मोखरा गांव में इनका जन्म हुआ था। और साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो साक्षी मलिक जो है वो कुश्ती के खेल से संबंधित है और 2014 में विश्व कुश्ती खेल प्रतियोगिता में इन्होंने भारत का प्रतिनिधित्व किया था और इन्होंने कुश्ती में रजत पदक हासिल किया था। 2016 की अगर हम बात करें, 2016 में जो रियो डी जेनेरियो में ओलंपिक हुए थे, इन्होंने कांस्य पदक हासिल किया था। और 2016 में इन्हें जो खेल में जो सबसे बेस्ट अवार्ड होता है, सर्वोच्च अवार्ड होता है खेल का, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, वो दिया जा चुका है इन्हें 2016 के अंदर।
नेक्स्ट हम बात करेंगे रणदीप हुड्डा की। दोस्तों रणदीप हुड्डा का जन्म हरियाणा के रोहतक जिले में हुआ था। यह एक प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता है और इनकी पहली फिल्म मॉनसून वेडिंग थी। इनका जन्म रोहतक जिले में हुआ था और ये एक फेमस बॉलीवुड एक्टर है। इनकी पहली फिल्म मॉनसून वेडिंग थी। तो दोस्तों रोहतक जिले से संबंधित जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे वो सभी आपको इस लेक्चर के दौरान कवर करवा दिए गए हैं। और ज़्यादा लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए आप बने रहिए आपके अपने इस चैनल पर और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर किसी साथी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद, जय हिंद।